Sacroiliitis एक ऐसी बीमारी जिसमें दर्द के कारण आपका चलना फिरना मुश्किल हो जाता है। ये बीमारी होती है जो सैक्रम और इलियम नाम का जॉइंट होता है उस जगह पर। ये बॉडी के जो सबसे बड़े आपके जॉइंट्स है उसमें से एक होता है। तो आपका जो लोअर बैक होता है, नीचे के जो कमर का हिस्सा है, वहाँ से लेके बटक्स के एरिया के आसपास में ये पेन होता है और इस दर्द के कारण आपकी हालत ख़राब हो जाती है। इतना दर्द होगा कि आप एक्टिविटी नहीं कर पाओगे, ज़्यादा देर खड़े रहोगे तो तकलीफ़ आपकी बढ़ जाएगी। ऐसी बहुत सी समस्याएं होती हैं। इस बीमारी को हमने चार महीने के अंदर ठीक किया और जो ठीक हुए, जिन्हें ये समस्या थी, चलिए उनका एक्सपीरियंस सुनते हैं कि ayurveda से ये बीमारी उन्होंने कैसे ठीक की। नमस्ते, क्या नाम है आपका, कहाँ रहते हैं,
नमस्ते। मयूरी मिलिंद वनगे। मैं मुंबई में दहीसर में रहती
क्या तकलीफ थी आपको? sacroiliitis के लिए आप आए थे ना, कैसे शुरू हुआ था ये आपको,
सो मुझे काफ़ी टाइम से था बट ऑलमोस्ट दिसंबर 22 से जून uh, 22 तक बहुत ज़्यादा एक्सेसिव पेन शुरू हुआ था। तो मैं खड़ी नहीं रह सकती थी पाँच मिनट के ऊपर कुछ भी एक्टिविटी के लिए खड़े नहीं रह पाती थी। और uh, अगर वो ज़्यादा हो गया तो बहुत ज़्यादा पेन होता था मुझे उठते बैठते या फिर ऐसे हम लोग जैसे एक साइड में सोते हैं वहाँ से पलट के उठ उठने में भी तकलीफ़ होती थी मुझे।
ये शुरू कैसे हुआ था, कुछ पता है?
uh, नहीं सो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी मुझे इनिशियली थोड़ा थोड़ा uh, हो रहा था but then over a period of time वो हो गया क्योर हो गया। लेटर अभी जैसे मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी टू का बताया तो तभी से वो ज़्यादा बढ़ने लग गया था।
हम्म
एंड समझ नहीं आ रहा था तो मैं काफ़ी सारे एलोपैथिक डॉक्टर्स के पास गई थी एम आर आई एक्सरेज वो करवाए थे।
हम्म
तो पहले तो डी थ्री बी ट्वेल्व वो कमी बताई थी फिर चेक किया फिर वो लंबर स्पाइन के L three L four L five में इश्यूज़ बताए ड्राइनेस आ गया था करके बताया फिर बल्ज आया डिस्क बल्ज बोला था और sacroiliitis भी बोला था मुझे।
हम्म ठीक है। हम्म
तो वो ड्राइनेस की वजह से प्रेशर आ रहा है sacroiliac joint पे और उस हिसाब से वो पेन होता है।
आपको पेन होता था।
हाँ।
हम्म। पेन में क्या होता था एग्जैक्टली? पेन आपका कब कब बढ़ता था वहाँ का?
तो स्पेसिफिकली जब मैं कोई भी एक्टिविटी खड़े खड़े करती थी या कुकिंग बोलिए या फिर स्टैंडिंग ट्रेन में ट्रैवलिंग के वक्त स्टैंडिंग होता था या फिर कोई ऑफिस के काम के लिए या किसी भी वजह से या थोड़ा सा ज़्यादा चलना भी हो गया एक पॉइंट के बाद अगर नहीं बैठी तो वो हो जाता था।
कितने टाइम तक चलने के बाद पेन बढ़ जाता था आपका?
ऑलमोस्ट हाफ एन आवर
हाँ, और आपका ऑलमोस्ट दहीसर से आप ये, ये मुंबई की तरफ आते हैं तो लगभग तीन घंटे के आसपास का आपका ट्रैवलिंग होता था।
हाँ।
तो वो ट्रैवलिंग जितना होता था उतना पेन बढ़ जाता था।
हाँ तो अगर मैं बैठ जाती हूँ तो कोई इशू नहीं था बट खड़े रहने पे मुझे बहुत तकलीफ़ होती थी।
ठीक है, तो सबसे पहली प्रॉब्लम थी आपको sacroiliitis, जिसके कारण आपको पेन होता था। फिर सेकंड आपने उस टाइम पे तकलीफ बोली थी, आप फर्स्ट टाइम आए थे मेरे पास 16 जून 2023 को, है ना?
जी।
तो आपने बोला था कि आपको थकान बहुत ज़्यादा लगती थी, वो क्यों होता था या कब होता था?
हाँ। सो, ये पेन की वजह से बहुत ज़्यादा मेंटल फटीग आता था और बाकी भी जनरली बॉडी थक जाती थी।
हम्म।
एक तो ट्रैवलिंग था और ये पेन की वजह से और ज़्यादा थकान महसूस होती थी मुझे।
हम्म स्ट्रेस बहुत रहता था क्या?
हाँ।
मतलब वो पेन को लेके थोड़ा एक दिमाग में रहता था कि ये शुरू ना हो जाए।
हाँ बिल्कुल हाँ।
ठीक। फिर आपने बोला था किसी भी चीज़ में मन नहीं लगता था, उसमें क्या होता था?
बिल्कुल।
वही दर्द के कारण?
हाँ, वो दर्द के कारण, क्योंकि वो इतना बढ़ जाता था कि मैं मतलब अभी जैसे मैंने बोला पाँच मिनट के ऊपर खड़े ही नहीं रह पाती। तो आप जनरली भी आप डेली रूटीन में जो घर पे भी काम करते हो वो भी करना मुश्किल हो जाता था।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो उस वजह से वो एक थोड़ा सा ये हो गया था डिप्रेशन काइंड ऑफ कि नहीं मैं कुछ नहीं कर पाऊँगी। और बाकी डॉक्टर्स ने बोल दिया था कि ये आपको लाइफ लॉन्ग आपको या तो फिजियोथेरेपी लेना पड़ेगा या फिर जो पेन किलर्स स्टेरॉइड्स है वो लेने पड़ेंगे। तो वो तो हम लाइफ टाइम नहीं ले सकते हैं।
नहीं ले सकते पेन किलर स्टेरॉइड्स।
हाँ, और फिजियोथेरेपी भी करवाया था मैंने आपके यहाँ आने से पहले, बट जब तक वो करते हैं तो ठीक था, नेक्स्ट वापस आप नॉर्मल रूटीन में लग जाओ, खड़े रह जाओ तो वापस शुरू हो जाता था पेन।
हम्म। हम्म। कितने दिन तक आराम रहता था फिजियोथेरेपी करने से?
टाइम भी आप बोलिए, जैसे आप वो आपका ख़त्म हो गया, मतलब आप खड़े रहने शुरू हो गए तो वापस शुरू हो जाता था।
शुरू हो जाता था। ठीक। फिर आपने कुछ और एक चीज़ें आपकी बताई थी इस बीमारी से ही रिलेटेड, जैसे कि जब जब आपको पेट साफ होता था तो आपको अच्छा लगता था।
हम्म। हाँ बिल्कुल।
हम्म? और आप पाँच साल से कायम चूर्ण ले रहे थे।
जी।
हाँ, वो क्यों ले रहे थे?
वो यही अभी जनरली वीडियोस देखते हैं हम लोग, तो वो यही कहते हैं कि पेट से रिलेटेड जो भी होना चाहिए और वहीं से आपकी सारी बीमारियां शुरू होती है।
पेट साफ होना चाहिए। हम्म। हाँ।
तो वो हिसाब से एक माइल्ड एक औषधि थी।
हम्म।
अगर आप देखिए तो कोई केमिकल युक्त औषधि रहती है जनरली एलोपैथी में, तो वो अवॉइड करने के लिए फिर ये लेते थे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। तो आप कब लेते थे वो कायम चूर्ण?
वो डेली बेसिस या फिर दो दो दिन तीन दिन में एक बार ऐसा लेते थे।
तो उससे पेट साफ होता था, अच्छा लगता था।
हाँ बिल्कुल अच्छा।
फिर कुछ और चीज़ें आपने बोली थी जैसे कि फटीग, एंजाइटी और माइल्ड डिप्रेशन, ये सारी चीज़ें दर्द के कारण आपको होती थी, राइट?
हम्म हम्म।
और आपको गर्मी बर्दाश्त नहीं होती थी, है ना?
बिल्कुल।
और पीरियड्स भी आपके दो साल से इरेगुलर होने लग गए थे, ठीक। तो ये सारी तकलीफ़ों के लिए आप क्लिनिक आए थे। उस टाइम पे आपका डेली रूटीन याद है क्या हुआ करता था? जैसे आप बोलते थे सवा सा पाँच पे आप उठते थे।
सो वही सुबह, हाँ, उसके बाद जो भी नॉर्मल अपना रूटीन करके फिर साढ़े सात पौने आठ तक ऑफिस के लिए निकल जाते थे।
हम्म। सब्जी रोटी आप खाते थे और रात का रात के मोस्ट ऑफ द टाइम रोटी रहती थी कभी कभार।
हाँ, सब्जी रोटी खा के। रोटी कभी कभार अगर बहुत ज़्यादा भूख है तो, नहीं तो फिर कोई एक आध फ्रूट वगैरह या फिर कोई ड्राई फ्रूट्स खा के हो जाता था।
और दस बजे आप दूध वाली चाय लेते थे, साढ़े ग्यारह पे दो इलायची वाला केला, साढ़े बारह पे सब्जी रोटी और दही हफ्ते में दो बार, ढाई बजे चाय था, पाँच बजे स्नैक्स भेल सूखा चाय के साथ, और नौ दस बजे आप मैंगो या दूध लेते थे या साथ में लेते थे, दो में से कोई एक लेते थे।
हाँ। जी। नहीं नहीं, अलग अलग कोई एक।
ठीक, तो ये इनकी दिनचर्या थी और इनको जो तकलीफ़ थी वो बढ़ती जा रही थी, इसलिए आपने ayurveda एक बार सोचा कि ट्राई करके देखते हैं।
जी।
तो उनको हमने जून से ही इलाज चालू किया, जिसमें उनको हमने कुछ औषधियाँ ayurveda की चालू की।
जैसे कि कामदुधा, रक्तपाचक, पंचतिक्त, गंध, विष, हरितकी, पिपली, त्रयोदशांग, जटामांसी, ऐसे करके बहुत सारी उनको दवाइयाँ अलग अलग कॉम्बिनेशंस देते रहे। इसके बाद हमने आपको विरेचन किया था या डायरेक्ट बस्ती की थी?
बस सीखी थी।
डायरेक्ट बस्ती की थी। तो 16 दिन की आपको कंटिन्यू बड़ी बस्ती की थी, जिसमें छः दिन बड़े काढ़े वाली बस्ती थी और 10 दिन तेल की बस्ती थी। उसके बाद भी उन्होंने कुछ महीने, लगभग दो तीन महीने, दो तीन महीने तक वो घर पे खुद से ही तेल की बस्ती और दूध की बस्ती उनको हमने किट बनाकर दे दिया था और वो बस्ती घर पे करते रहते थे। ठीक, तो टोटल लगभग चार महीने के आसपास अपना प्रॉपर ट्रीटमेंट चला होगा।
जी जी।
वो चार महीने इलाज के बाद अब कैसा है? अब लगभग हमने सितंबर में इलाज बंद कर दिया था, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, जन लगभग पाँच महीने होने आए।
जी।
तो पाँच महीने पंचकर्म करने के बाद कैसा है अभी?
अभी बहुत बढ़िया है, मैं सारा एक्टिविटीज़ प्रॉपरली कर पा रही हूँ। अब परसेंटेज वाइज पूछ सको तो हंड्रेड परसेंट में से मुझे नाइन्टी नाइन परसेंट रिलीफ मिला है। वन परसेंट का थोड़ा सा है, वो आई थिंक थोड़े कभी कभार आता है, but I think that also should be cured.
कभी कभार आता है। हम्म, तो अभी पेन कैसा है जो सबसे मेन तकलीफ थी अपनी?
नहीं, पेन नहीं है। मैं जैसे मैंने बोला, मैं पाँच मिनट खड़ी नहीं रह पाती थी, अब मैं काफ़ी टाइम खड़ी रहती हूँ और बिना तकलीफ़ के।
हम्म, और तीन घंटे आप ट्रैवल प्रॉपर आप कर पाते हो।
ट्रैवल भी कर पा, यस, हाँ।
और एक पेट साफ ना होने की जो तकलीफ उस टाइम पे थी, कोई एक दवा लेना पड़ रहा था, वो अभी पड़ता है?
नहीं, वो नहीं, नहीं, नहीं।
नहीं। जो स्ट्रेस एक आ गया था कि भाई ज़िंदगी भर पेन किलर या स्टेरॉइड, जो आपने हल्का सा माइल्ड डिप्रेशन वर्ड बोला, वो अभी मन में कुछ है?
नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं।
नहीं है। ठीक। और कुछ नए सिम्टम्स चालू हुए हैं, कुछ नई तकलीफ चालू हुई है पंचकर्म करने के बाद से?
नहीं, बिल्कुल नहीं। तो इनिशियली सिर्फ आई थिंक एक दो दिन मुझे बुखार आया था, बट ऑब्वियसली वो ऋतु बदलने की वजह से शायद, हाँ शायद होगा, बट अदरवाइज़ तो कोई ऐसा तकलीफ़ नहीं था।
मौसम चेंज हो रहा था, हाँ।
मतलब ना इन जो ओरल इंटेक की दवाइयाँ दी थी उससे भी नहीं और बस्ती से भी नहीं।
ठीक है। अभी पाचन आपका सब कुछ अच्छे से है, मोशन ठीक से होता है, यूरिन, उसमें पीरियड्स जो इरेगुलर होने लगे थे,
जी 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 जी। नहीं, वो तो ऑलमोस्ट अभी नहीं है,
पीरियड्स अभी नॉर्मल आते हैं या फिर वो बंद होने की तरफ जा रहा है?
बंद हो गया।
ओके, मेनोपॉज के उसकी तरफ जा रहा है। हेयर फॉल वाले जो इश्यूज थे, थोड़ा बहुत मेनोपॉज के टाइम पे वो आता है।
हेयर फॉल थोड़ा है जी, हाँ।
डाइजेशन, नींद या फिर स्ट्रेस, नींद अभी प्रॉपर है? स्ट्रेस
स्ट्रेस थोड़ा बहुत है ऑफिस के काम के हिसाब से और बाकी हिसाब से तो
काम कर रहा था। बट आपका जो एक मेन कंसर्न था कि पेन के कारण अपनी एक्टिविटीज़ नहीं कर पा रहे थे, और वो जो sacroiliitis था, उस जॉइंट में जो सूजन आई थी, उसकी अभी आपको कोई भी तकलीफ है नहीं।
जी नहीं।
ठीक है। और ये दूध की बस्ती और ये करके कैसा एक्सपीरियंस कैसा रहा? बस्ती लेने के बाद आपको कैसा फील हुआ?
बस्ती लेने के बाद ऑल टाइम अच्छा ही लगता है। तो एक तो आपका पूरा वो क्लीनिंग हो जाता है, गट क्लीनिंग हो जाता है, प्लस थोड़ा बहुत पेट साफ़ होने के लिए भी आपको मदद मिल जाती है।
मदद मिल जाती है उससे।
और ओवरऑल जो औषधि होती है वो हिसाब से आपको जो मेरी वात और पित्त की जो तकलीफ़ थी उसमें काफ़ी रिलीफ मिला है।
वात पित्त की तकलीफ। ठीक, तो इन्होंने ऑलमोस्ट तीन से चार महीने प्रॉपर आयुर्वेद फॉलो किया और आप वो वीडियो देख के आए थे राइट कि बस्ती सभी छी ये कौन करेगा करके वो वाला वीडियो
जी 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 जी। हाँ, तभी मैंने कमेंट भी कर किया था कि ये हो सकता है क्या, तो आपकी कमेंट पे फिर मैं यहाँ पे आई थी।
हो सकता। हाँ, तो उन्होंने हमने बस्ती के ऊपर वीडियो डाला था, स्पेशली बोला था कि लेडीज़ को, खास करके महिलाओं को, उनका पूरा जो नाभि के नीचे का एरिया है वात वाले जोन में रहता है। पीरियड शुरू होना, हर महीने पीरियड्स आना, प्रेगनेंसी के बाद डिलीवरी जो होती है, और फिर जब उनको मेनोपॉज आता है, इतने बड़े उनकी लाइफ में जो चीज़ें होती रहती है वो वात के कारण होता है। इसलिए मेनोपॉज होने के बाद हड्डियों की बीमारी, ऑस्टियोआर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस, sacroiliitis, ऐसी बहुत सी बीमारियां होती हैं। तो अगर आपको भी ऐसी कोई तकलीफ़ है, आपके नज़दीक में जो भी पंचकर्म सेंटर होगा वहाँ पे आप जाके अपने डॉक्टर को दिखा दीजिए और फिर उस हिसाब से जो भी पंचकर्म होगा, दूध की बस्ती हो सकती है, काढ़े की बस्ती, तेल की बस्ती या फिर कुछ औषधियाँ, वो लेके हड्डी की कोई भी बीमारी आयुर्वेद से चार से छः महीने या आठ महीने में पूरी की पूरी ठीक हो जाती है। ठीक, तो कुछ लास्ट कमेंट करना चाहेंगे आयुर्वेद को लेके, कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका?
बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस है। सो एक छोटा चीज़ मेंशन करना चाहूँगी, बहुत से लोग एलोपैथी की तरफ झुके रहते हैं, तो इवन मैं भी हुआ करती थी, but of course knowing the side effects थोड़ा कम ही था।
हम्म हम्म हम्म
तो ये लोग सोचते हैं कि आयुर्वेद में काफ़ी सारी दवाइयाँ होती हैं और बहुत सी बहुत सा परहेज़ रखना पड़ता है। तो हाँ, जैसे हम लोग कहते हैं कि किसी का अगर एक्सीडेंट हुआ तो डॉक्टर कहते हैं कि आपको अभी हिलना नहीं है, तो उसी तरीके का है।
राइट,
सिर्फ अपना ये पुराना आयुर्वेद है जो भी काफ़ी जगहों पे चल रहा है, पूरी दुनिया भर में चल रहा है। तो I would suggest कि अगर लोगों को तकलीफ़ है तो आयुर्वेद अपनाना चाहिए उन्होंने, क्योंकि आयुर्वेद आपका जो प्रॉब्लम है वो जड़ से मिटा देता है। तो आपको जितनी तकलीफ़ है एटलीस्ट वो मेरे हिसाब से मैं कह रही हूँ कि जरा मेरा पूरा 99% तक का तकलीफ़ निकल गया है, तो I think बाकी लोगों को भी उससे फ़ायदा हो ही जाएगा।
जड़ और मयूरी जी को आराम मिलने के बाद वो अपने सासू माँ और अपने माता जी को भी लाए थे, तो आपके सासू माँ, सासू जी का कैसा एक्सपीरियंस है?
बढ़िया, उनका भी बढ़िया।
उनकी एज अभी सेवेंटी फाइव सेवेंटी सिक्स है और वो से, उनका भी वीडियो अगर वो अलाउ करेंगे तो हम डालेंगे कि अभी वो खुद दहीसर से यहाँ ट्रैवल करके आते हैं, सीढ़ी चढ़ के दादर स्टेशन उतर के वो सीढ़ी चढ़ के दो महिला ऊपर आते हैं और बिंदास पालती वालती सेवेंटी सिक्स की एज में मार के आराम से बैठ पाते हैं।
सेवेंटी जी।
ठीक है, तो ये थे, ये हैं मयूरी जी, इनको हमने रिक्वेस्ट की थी feedback के लिए, क्योंकि बहुत बार लोग आयुर्वेद से ठीक हो जाते हैं, बट क्योंकि आजकल कैसा है, जो दिखता है वो बिकता है वाली जो चीज़ें रहती हैं, बहुत सारे लोगों को मन में डाउट होता है आयुर्वेद से होगा क्या, आयुर्वेद तो पाँच हज़ार साल पुराना है, बीमारी का नाम तो sacroiliitis आज की बीमारी है, ये नाम तो आयुर्वेद में कभी लिखा भी नहीं गया है, तो कैसे ठीक करेंगे। तो हम आयुर्वेद में किसी भी बीमारी को वात पित्त कफ इसके अंडर में डिवाइड करते हैं। इनकी जो आपकी बीमारी थी वो वात और पित्त डोमिनेंट बीमारी थी, तो वात पित्त पे काम करने वाली जो भी औषधियाँ, जो भी बस्ती, काढ़ा, तेल, वो उनको दिया था और उन्हें आराम मिल गया।
जी।
ठीक है, thank you Mayuri ji feedback के लिए।
Thank you.
Thank you.